हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कौड़ी की कि आखिर में कौड़ी क्या है, कौड़ी गिरने से क्या-क्या दिक्कतों का सामना करना पड़ता है। बहुत सारे लोग आज कौड़ी को नहीं समझ पाते, और वो क्यों नहीं समझ पाते? क्योंकि आज बहुत सारे लोग और बहुत सारे बुजुर्ग लोग जो पहले कौड़ी का इलाज करते थे और कौड़ी उठाते थे, वो भी अब नहीं रहे हैं या नहीं करते, तो लोग समझ नहीं पाते कि कौड़ी है क्या। क्योंकि कोई भी अगर फिजिकली प्रॉब्लम हो रही है तो हमें उसको तुरंत आज क्या करते हैं, हम डॉक्टर को दिखाते हैं। कोई भी कैसा भी चांस नहीं लेते, समझने की कोशिश नहीं करते। लेकिन फिर हमें समझ बाद में आता है जब कि किसी भी दवाई से, किसी भी ट्रीटमेंट से कोई फर्क नहीं पड़ता। मैंने ऐसे बहुत सारे लोग देखे हैं कि कौड़ी की समस्या में जिनकी वॉमिटिंग नहीं रुक रही, कुछ भी खाते हैं तुरंत वॉमिट करते हैं। इवन मैं बात करूं पानी की, यानी लिक्विड की, तो पानी भी जब वो पीते हैं तो तुरंत निकाल देते हैं। साथियों, हमें समझने की जरूरत है कि आखिर में ये कौड़ी क्या है, कौड़ी को हम कहां पर चेक करते हैं और चेक करने के बाद में हम कौड़ी को कैसे सेट करते हैं। क्योंकि ये बहुत बड़ा कोई मसला नहीं है, लेकिन अगर ये बिगड़ जाए या अपसेट हो जाए तो ये बहुत बड़ा मसला बन सकता है। दोस्तों, पांच ऐसी चीज जो कौड़ी वाले व्यक्ति के साथ जनरली होती हैं और बहुत कॉमन है। मैं भी आपको सीक्वेंस वाइज बता रहा हूं कि क्या-क्या वो दिक्कत जो कौड़ी वाले व्यक्ति के साथ होती ही होती हैं, और आप जब उन पांचों प्रॉब्लम्स को और पांचों पॉइंट्स को अगर समझेंगे तो डेफिनेटली आपको समझ आ जाएगा कि हाँ, कौड़ी की प्रॉब्लम है और कौड़ी की प्रॉब्लम है तो इसको हमें कैसे ठीक करना है। देखिए, सबसे पहले उस इंसान की उल्टी बिल्कुल भी नहीं रुकती। वॉमिटिंग जो है, आप कोई भी टैबलेट दोगे, कोई भी सिरप दोगे, आप इवन ड्रिप भी लगवाओगे तो वॉमिटिंग नहीं रुकती। कौन सी समस्या में? कौड़ी गिरने की समस्या में। दूसरा, पेट में दर्द रहता है, पेट में दर्द रहता है और दर्द में भी क्रैम्पिंग पेन, यानी मरोड़े वाला दर्द, पेट में मरोड़ उठती है और उसके साथ दर्द होता है। तीसरा, हर समय यहां पर स्टर्नम बोन के पास स्टर्नम बोन के पास हर समय एक गोला सा फील होगा और कई सारे लोग ऐसे बोलते हैं कि जब हम चलते हैं तो वो गोला जो है ऐसा लगता है जैसे हिलता है क्या। और ये बहुत बड़ा एक सिम्टम है कौड़ी गिरने का। चौथा, पानी या कोई भी खाना, साथियों या तो कोई भी लिक्विड डाइट या कोई भी सॉलिड डाइट, वो हमारे को चेस्ट में ऐसे लगता है जैसे चेस्ट में ही अटक गया है और जब हम खा रहे हैं तो यहीं इकट्ठा हो गया बस, और यहां से नीचे नहीं जा रहा, और वो कुछ देर के बाद वॉमिट के थ्रू बाहर निकल रहा है। पांचवा पॉइंट है वीकनेस बहुत ज्यादा फील हो रही है, और सबसे ज्यादा वीकनेस अगर कहीं फील होगी तो वो आपको पैरों में होगी, पिंडलियों में होगी, यानी काफ मसल्स में होगी। वजन कम हो जाएगा। अगर हम वेट की बात करें तो वेट कम हो जाएगा। तो ये पांच पॉइंट जो मोस्ट कॉमन है कौड़ी वाले के साथ में, यानी जिनका कौड़ी गिरेगा उनको ये पांच पॉइंट जो हैं ये बिल्कुल ध्यान रखने ही पड़ेंगे। अब मैं आपको बताता हूं कि कौड़ी चेक कहां पे करते हैं, क्योंकि ये पांच पॉइंट हो रहे हैं और ये पांचों पॉइंट हमें सिमिलर से लग रहे हैं कि हाँ उसके साथ ऐसा हो रहा था, ये अभी मेरे साथ भी कहीं ऐसा ही हो रहा है क्या। तो ये तो समझ आ गया आपको कि पांच पॉइंट ये हैं, बट चेक कहां पे करेंगे आप कौड़ी? तो मैं अभी बताता हूं आपको कौड़ी को चेक करना। अगर हमें कौड़ी चेक करनी है तो कौड़ी को चेक करने के लिए हमें पूरे पेट को दबाने की जरूरत नहीं है, सिर्फ और सिर्फ जरूरत है तो इस पार्ट को चेक करने की जरूरत है। अगर हम इस पार्ट को चेक करते हैं तो हमें कौड़ी जो है वो इजीली समझ आ सकती है। और ये पार्ट कौन सा है, देखिए ये दोनों साइड में रिब्स हैं, यानी पसलियां हैं, और जहां से रिब्स डिवाइड हो रही हैं, यानी जो हमारी स्टर्नम बोन है जिसके ऊपर डायफ्राम है, उससे जस्ट नीचे अगर हम देखेंगे तो यहां पर कौड़ी है। और जिन लोगों को कौड़ी गिरती है उनको एक गोला टाइप फील होता है, एक हैवीनेस फील होती है, और वहीं एक दर्द है, चुभन के साथ दर्द है। तो अगर किसी को भी कौड़ी चेक करनी है तो कहां पे करेंगे? कौड़ी को चेक करने के लिए यहां पे करेंगे। कौड़ी को चेक करने के लिए यहां पे करेंगे। ये जो रिब्स के दोनों साइड में है, रिब्स के बिल्कुल एकदम सेंटर पॉइंट में है, एक गोला सा फील होगा आपको, और गोले से में दर्द होगा, चुभन वाला दर्द होगा, और हर समय पेट जो है वो अंदर की तरफ खिंचा हुआ होगा। अगर आप ऐसे सीधे रहने की कोशिश करेंगे नहीं हो पाएंगे, अगर आप ऐसे करेंगे नहीं हो पाएंगे, क्योंकि आपको गोला टाइप फील हो रहा है हर समय।
साथियों, ये बहुत ध्यान देने वाली बात है। और अगर आप इस वीडियो में ये बोलें कि आप इसको सेट करना भी सिखाएं, मैं अभी आपको सेट करना अगले ही वीडियो में सिखाऊंगा। क्यों सिखाऊंगा? क्योंकि अभी आप समझें कि कौड़ी क्या है और कौड़ी गिरने से क्या-क्या प्रॉब्लम होती है, कौड़ी कहाँ पर चेक करते हैं। कई बार लोग जो हैं वो गलत तरीके से कौड़ी को सेट करने की कोशिश करते हैं, ऐसा भी मैंने देखा है। जैसे जनरली हमारे को देखते हैं वो सेट करते हुए तो वो बहुत ज़्यादा प्रेशर के साथ, जबकि मैं आपको एक चीज़ बताना चाहता हूँ यहाँ पे कि कभी भी हमें बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाना कौड़ी को सेट करने में। क्यों नहीं लगाना है? बहुत सेंसिटिव एरिया है और बहुत सेंसिटिव एरिया के अलावा जिस व्यक्ति की कौड़ी गिरती है उस व्यक्ति को टच करने से पेन है। तो जब टच करने से पेन है और आप उस व्यक्ति को जरा सा भी प्रेस करके और उठाने की अगर कोशिश करेंगे तो उसको बहुत पेन हो जाएगा, यानी बहुत दर्द हो जाएगा। इसीलिए इस बात का बहुत ध्यान रखना है आपने, ठीक है। तो अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कौड़ी को सेट कैसे करना है। धन्यवाद।